हमारे परम धर्म संसद 1008 में 108 सेवालयों के द्वारा सेवा की जा रही है। ये जो 108 सेवालय हैं, ये स्थायी विभाग हैं समझिए परम धर्म संसद के, जिनके माध्यम से हर व्यवहारिक कार्य किसी एक प्रमुख के दायित्व में निर्वाह किया जाता है। बहुत से लोगों को चूँकि नया संगठन है, नई प्रक्रिया है, नए नाम बने हुए हैं, इसलिए बहुत से लोगों को समझने में मुश्किल हो रही है कि अलग अलग सेवालयों का असल में काम क्या है। इस कारण से भी थोड़ी तकलीफ़ हो रही है, क्योंकि हम लोगों ने आजकल अंग्रेजी में सब कुछ हो रहा है या सरल हिंदी में। तो अंग्रेजी भाषा में कहो तो जल्दी समझ लेते हैं लोग, कैसी परिस्थिति आ गई अपने भारत देश की कि यहाँ पर अंग्रेजी में कहो तो जल्दी समझ में आता है, हिंदी में कह दो तो लोगों के लिए कठिनाई हो जाती है। ये होना नहीं चाहिए। अगर ये होगा तो आगे चल करके तो फिर हिंदी समझने वाला भी कोई नहीं बचेगा, फिर अंग्रेजी ही हमारी भाषा हो जाएगी। और अंग्रेजी अगर हमारी भाषा हो जाएगी तो आगे चल करके जो अंग्रेजी के लोग हैं वो कहेंगे कि आप लोग तो हमारे ही हैं, देखिए आपकी भाषा तो अंग्रेजी है, इसलिए आप हिंदू नहीं हैं, आप तो अंग्रेजी ओरिजिन वाले जो लोग हैं उन्हीं के लोग हैं। तो पता चला कि हमारा धर्म भी हमसे चला गया, हमारी पहचान भी हमसे चली गई। फिर वो ये भी कहेंगे कि आप अंग्रेजी बोलने वाले लोग हैं, इसका मतलब है कि आप इस देश के मूल निवासी भी नहीं हैं, फिर हमारे यहाँ के हैं, जाने क्या क्या बातें चली आएंगी। तो इसीलिए हम लोग संस्कृत भाषा और हिंदी भाषा को प्रमुख रूप से व्यवहार में रखना चाहते हैं और इसीलिए इन सेवालयों का नाम हिंदी भाषा में रखा गया है। सेवालय, सेवालय का मतलब है जहाँ सेवा का आलय माने समूह हो, जहाँ इस तरह की सेवाएं की जाती हों, उस केंद्र का नाम सेवालय है। इसमें सबसे पहला जो सेवालय है वो सुमेरु सेवालय है। सुमेरु का मतलब आप जानते ही हैं, हमारे यहाँ माला होती है और उस माला में एक सुमेरु का मनका होता है जो दोनों तरह के तरफ के धागों को अपने में पिरो करके विद्यमान रहता है। तो माला में 108 दाने होते हैं और 109वां वो सुमेरु होता है, लेकिन सुमेरु को गिना नहीं जाता। इसलिए अगर किसी सनातनी से पूछा जाए कि आपके गले में ये जो एक माला है इसमें कितने दाने हैं, तो वो कहेगा 108। वो 9 है दाने, लेकिन 9 का नाम नहीं लेगा, वो कहेगा 108। इसका मतलब है कि सुमेरु होकर के भी नहीं है और नहीं होकर के भी है, ऐसी उसकी स्थिति होती है। इसीलिए सबसे पहला जो सेवालय है उसका नाम है सुमेरु सेवालय। सुमेरु सेवालय का मतलब है कि ये होकर के भी नहीं है और नहीं होकर के भी है। वो जो परम सत्ता है परम धर्म संसद की, जिसके सानिध्य मात्र से ये परम धर्म संसद संचालित है, उस व्यक्ति के द्वारा जो भी निर्देश आदेश प्रदान किए जाते हैं, उन्हीं निर्देशों आदेशों और बनाई गई <clears throat> माने उन्हीं आदेशों निर्देशों के अनुरूप ये परम धर्म संसद संचालित होती है। इसलिए सबसे पहला जो सेवालय है वो सुमेरु सेवालय है, <clears throat> लेकिन वो एक सौ आठ सेवालयों में नहीं है, इसलिए उसकी कोई संख्या नहीं है। पहला सेवालय है नीति सेवालय। जो सुमेरु है परम गुरु, जिनको परमाराध्य परम धर्माधीश भी हम लोग परम धर्म संसद में कहते हैं, उनकी इच्छा और आज्ञा के अनुरूप नीति बनाने का कार्य जिस सेवालय के द्वारा किया जाता है वो पहला सेवालय है और उसका नाम है नीति सेवालय। माने नीति का निर्धारण करने के लिए जो इस समुदाय के विशिष्ट जन हैं वो जहाँ पर समवेत होकर के बैठते हैं और नीतियों का निर्माण करते हैं, उस सेवालय का नाम नीति सेवालय है। दूसरा सेवालय है कार्य सेवालय। कार्य सेवालय का मतलब है कार्यालय, जहाँ पर कार्य होते हैं। नीति बनेगी तो उस नीति की उद्घोषणा करनी होगी, नीतियों का पालन करने के लिए लोगों को सूचना देनी होगी, जो लोगों की बात है वो आगे पीछे पहुंचानी होगी, आदि आदि जितने भी कार्यालयीय कार्य होते हैं किसी संस्था के, सचिवालय, कार्यालय, उस तरह का कार्य ये कार्य सेवालय के माध्यम से होता है। इसीलिए ये दूसरा सेवालय है। तीसरा सेवालय है अभिलेख सेवालय। हम लोगों की ये इच्छा है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि हमारा इतिहास संरक्षित नहीं है और हमारे कागजात भी सुरक्षित नहीं हैं। सरकारी कार्यालयों में अभिलेखागार होते हैं जहाँ पर अभिलेख सुरक्षित रहते हैं, आवश्यकता पड़ने पर उनको प्राप्त करके हम अपना काम चलाते हैं। लेकिन धार्मिक क्षेत्र में ऐसा कोई स्थान नहीं है जहाँ पर धार्मिक क्षेत्र के लोग अपने अभिलेख को संरक्षित करवा सकें या ऐतिहासिक रूप से <clears throat> अभिलेख सुरक्षित रहें। इसी के लिए तीसरा जो सेवालय बनाया गया है उसका नाम है अभिलेख सेवालय। हम लोगों की ये इच्छा है कि अपने मठ से संबंधित, अपने धर्म से संबंधित जो भी अभिलेख हैं जिनकी बार बार ज़रूरत भविष्य में पड़ सकती है, किसी समय पड़ सकती है, उनको संरक्षित करें किसी एक स्थान पर। और इतना ही नहीं, जो हमारे सनातन धर्मी हैं, अगर वो अपना कोई अभिलेख जो धार्मिक प्रकृति का हो उसको संरक्षित करवाना चाहते हों तो जैसे रजिस्ट्री ऑफिस में जा कर के ज़मीन की रजिस्ट्री करते हैं तो वहाँ पर रजिस्ट्री का कागज़ संरक्षित रखता है, रहता है, किसी भी समय उसको जा कर के निकाल सकते हैं। उसी तरह से ये जो अभिलेख सेवालय है इसमें लोगों के अभिलेख संरक्षित रहेंगे, आवश्यकता पड़ने पर उसकी नकल निकाली जा सकती है। तो पूरे देश के सनातन धर्मियों के लिए ये एक स्थान होगा जहाँ पर उनके अभिलेख संरक्षित होंगे, क्योंकि मठों में, मंदिरों में, धर्मस्थानों में कहीं कहीं ऐसी व्यवस्था नहीं है जहाँ पर अभिलेख संरक्षित रखे जाएं। कभी कभी ट्रस्टियों के घरों में जाकर के संरक्षित रहता है, फिर वो ट्रस्टी नहीं रहे तो फिर वो इधर उधर हो जाता है। जब आवश्यकता पड़ती है अभिलेख की, तब अभिलेख मिलता ही नहीं है। और अभिलेख न मिलने के कारण दूसरे लोग उसका लाभ उठा लेते हैं। तो इन सब परिस्थितियों का सामना करने के लिए अभिलेखों के संरक्षित, विशेष करके धार्मिक अभिलेखों के संरक्षित रखने की आवश्यकता है और इसीलिए ये अभिलेख सेवालय निर्मित किया गया है। चौथा प्रसार सेवालय है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके तत्कालिक प्रसार की आवश्यकता होती है। तुरंत अगर हमको कोई सूचना कहनी है और हम चाहते हैं कि पूरे विश्व के हमारे लोगों को तत्काल इस बात का पता चल जाए तो उसके लिए एक तंत्र की आवश्यकता है। वह तंत्र इसी प्रसार सेवालय में विकसित किया जाएगा, इसीलिए इसका नाम प्रसार सेवालय रखा गया है और इसका प्रमुख इस बात के लिए दायी होगा कि जब उसको कहा जाए, जितने लोगों तक सूचना प्रसारित करने की आवश्यकता हो, तत्काल उसका प्रसार कर सकें। यात्रा सेवालय है। यात्रा तो जीवन का अंग है, हमें भी करनी पड़ती है और हमारे लोगों को जो परम धर्म संसद से जुड़े हुए लोग होंगे, उनको भी परम धर्म संसद के कार्य से यात्रा करनी होगी। तो कौन कहाँ यात्रा कर रहा है, उनकी यात्रा की क्या व्यवस्था है, उसका खर्च क्या है, कैसे उसकी व्यवस्था होगी, आदि आदि, ये जो कार्य है। तो परम धर्म संसद के लिए एक जगह से दूसरी जगह जा कर के जो लोग काम करेंगे, उनकी यात्रा की व्यवस्था समग्र रूप से इसी यात्रा सेवालय के द्वारा की जाएगी और उसका रिकॉर्ड भी यही लोग रखेंगे। इसी तरह से छठवां नेट सेवालय है। आजकल अधिकतर कार्य यात्रा न करके इंटरनेट के माध्यम से हो रहा है। तो हम लोगों ने इसके लिए एक अलग ही सेवालय रखा है ताकि इंटरनेट की समझ रखने वाले लोग इस सेवालय के अंतर्गत रहें और रह करके इंटरनेट से जितने काम हो सकते हैं उन सब कामों को सही ढंग से निभा दें और निभाएँ ही नहीं, बल्कि उसका वृत्त भी संरक्षित रख सकें। ये चूँकि तकनीकी काम है, इसलिए एक अलग विभाग बनाया गया, क्योंकि प्रायः हम धार्मिकों के बीच में तकनीक की जानकारी रखने वाले कम लोग होते हैं। इस विभाग में तकनीकी क्षमता से संपन्न लोग जब रहेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से इंटरनेट का प्रयोग हम लोगों के माध्यम से करवाएँगे और उसका लाभ हम लोगों को मिल सकेगा। इसी तरह से सातवां है मंगलम सेवालय। ये हम लोगों की कामना रही है कि विश्व का मंगल हो, विश्व का कल्याण हो। ये नारा हम लोग हर प्रवचन के आदि अंत में लगाते रहे हैं। तो यही एक विचार है परम धर्म संसद का कि आखिर विश्व का मंगल होगा कैसे। तो विश्व का मंगल हो इसके लिए ज़रूरी है कि छोटे छोटे क्षेत्रों को इकाई के रूप में बांटकर उतनी जगह का मंगल पहले शुरू किया जाए और जैसे ग्राम व्यक्ति मंगल व्यक्ति मंगल से फिर ग्राम मंगल ग्राम मंगल से फिर तहसील मंगल तहसील मंगल से फिर जिला मंगल जिला मंगल से प्रदेश मंगल प्रदेश मंगल से देश मंगल देश मंगल से विश्व मंगल। इस तरह से विश्व कल्याण की जो हमारी परंपरागत भावना है, उस भावना को मूर्त रूप देने का कार्य जिस सेवालय के द्वारा किया जाएगा, उस सेवालय का नाम मंगलम सेवालय है। इसी तरह से आठवां है प्रचार सेवालय। प्रचार सेवालय आप समझ सकते हैं प्रचार करने के लिए। जो अपनी बातें हैं, अपने सिद्धांत हैं, अपने कार्यक्रम हैं, जो अपनी उपलब्धियाँ हैं, इन सबको लोगों के बीच में ले जाना और उनको बताना, इसी का नाम है प्रचार। और ये कार्य प्रचार सेवालय के माध्यम से होगा। नौवां है रथ सेवालय। रथ सेवालय का मतलब है कि <clears throat> हम लोग अपनी बातों को कहने के लिए, लोगों को आकर्षित करने के लिए बहुत सारे रथ बनाएँगे और वो रथ अलग अलग क्षेत्रों में घूमता रहेगा, क्योंकि किसी एक जगह पर कार्यालय बना करके जब हम बैठ जाते हैं तो वहाँ पर जो आता है उसी से संपर्क हो सकता है। लेकिन हम तो संन्यासी हैं और संन्यासी का काम है परिव्रजन करना, लोगों के दरवाजे पहुँचना। तो परम धर्म संसद लोगों के दरवाजे कैसे पहुँचेगी? इसके लिए परम धर्म संसद के जो एक हज़ार आठ क्षेत्र हैं, उन सभी क्षेत्रों में एक एक रथ हमारा नियमित रूप से भ्रमण करता रहेगा। ये आज इस गाँव में है, कल उस गाँव में है, परसों उस गाँव में है, और इस तरह से चल कार्यालय, चल परम धर्म संसद, चल एक संपर्क करने का माध्यम इन्हीं रथों के माध्यम से होगा। तो परम धर्म संसद के धर्म प्रचार रथ इस तरह से चलेंगे और इसकी व्यवस्था पूरी एक जगह पर केंद्रित रहे। इस तरह के जो लोग हैं वो भी एक तरह, एक जगह केंद्रित रह करके वहीं से निर्देश आदि प्राप्त करें। इसके लिए ज़रूरी था कि एक इसके लिए विभाग बना दिया जाए, क्योंकि एक हज़ार आठ रथ प्रतिदिन चलेंगे, अलग अलग जगहों पर चलेंगे, अलग अलग परिस्थितियों का सामना करेंगे, अलग अलग समस्याएँ उनके सामने आएँगी, अलग अलग उपलब्धियाँ उनकी होंगी। तो इन सबको एड्रेस करने के लिए किसी एक केंद्र की आवश्यकता थी, इसीलिए नौवां ये रथ सेवालय बनाया गया है। दसवां है विश्राम सेवालय। हम लोगों की नज़र में ये बात आई, दृष्टि में ये बात आई कि लोग यात्रा कर रहे हैं, कोई वायुयान से यात्रा कर रहा है, कोई रेलयान से यात्रा कर रहा है, कोई सड़क के द्वारा अपनी अपनी अपने अपने वाहनों से यात्रा कर रहा है और कोई पदाती भी चल रहा है। जब ये लोग चलते हैं तो रास्ते में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर थोड़ी देर रुक सकें। आप समझ लीजिए, विशेष करके जो लोग सड़कों पर चलते हैं, अगर उनको प्राकृतिक आवश्यकता का अनुभव हो जाए, लघुशंका जाना है, दीर्घ शंका जाना है, हाथ पैर धोना है, थोड़ी देर बैठ करके विश्राम करना है, किसी व्यक्ति से बातचीत करनी है थोड़ी देर के लिए, भूख लग गई है, भोजन करना है, तो अब उनको किसी न किसी होटल में जाना पड़ेगा। वहाँ जाएँगे तो वहाँ पर पैसा देंगे, पैसा दे करके जो भी वहाँ का भोजन है, चाहे वो उनके शरीर के लिए फ़ायदेमंद हो चाहे ना हो, उसको ले करके खाना पड़ेगा। ऐसी परिस्थिति है। तो ऐसी स्थिति में हम लोगों ने ये विचार किया है कि रास्ते पर जो चलने वाले लोग हैं उनके लिए एक ऐसे स्थान का निर्माण रास्तों के अगल बगल में कर दिया जाए जहाँ पर वो थोड़ी देर के लिए रुक सकें, ज़रूरत हो बैठ सकें, हाथ पैर धो सकें, पानी पी सकें, कुछ खाना पीना चाहें खा पी सकें, संध्या करना हो, पूजा करना हो, कर सकें। तो ये जो कार्य है ये सड़क के किनारे बने हुए हमारे विश्राम सेवालय के द्वारा उपलब्ध किया जाएगा। हम लोगों की ये इसमें संकल्पना है कि सड़क के ऊपर कोई भेदभाव नहीं होता है। सड़क के ऊपर राजा भी चलता है, रंक भी चलता है, संन्यासी भी चलता है और सामान्य व्यक्ति भी चलता है, अमीर भी चलता है, गरीब भी चलता है, ब्राह्मण भी चलता है, शूद्र भी चलता है और दूसरे लोग भी चलते हैं। तो कम से कम ऐसा एक स्थान हम लोगों का होना चाहिए जहाँ हम सबकी बिना किसी भेदभाव की सेवा कर सकें। और ये विश्राम सेवालय, विश्राम की आवश्यकता सबको होती है, तो इनके लिए अगर ऐसे स्थान बना दिए जाएं तो उनके लिए बहुत उपयोगी होंगे। विशेष करके हमारी माताओं के लिए, उनके लिए कोई स्थान नहीं होता है, बहुत मुश्किल होती है उनको। तो ये विश्राम सेवालय ऐसे स्थान होंगे जो सड़कों के किनारे होंगे, साफ सुथरा होंगे और वहाँ पर जो मूलभूत आवश्यकता व्यक्ति की होती है उस उन आवश्यकताओं की पूर्ति करने के साधन होंगे। सुंदर वातावरण में वो वहाँ पर थोड़ी देर का विश्राम प्राप्त करके आगे बढ़ें, ऐसी कामना इन स्थानों के द्वारा की जाएगी और ये परमधर्मसंसद् की एक भेंट होगी आम जनता के लिए। तो ये विश्राम सेवालय के माध्यम से होगा। इसी तरह से जन सेवालय है। ये जन सेवालय क्या कार्य करेगा कि लोग आते हैं अपनी अपनी समस्याएं लेकर के कि हमारे मन में ये बात है, हमारे मन में ये बात है, तो उनको दर्ज करना, दर्ज करके आ, उनका वर्गीकरण करना, वर्गीकरण करके आ, उस तरह के दायित्व वाले लोगों के पास अथवा उस तरह के विशेषज्ञ लोगों के पास अथवा उस तरह की मदद करने में सक्षम लोगों के पास वर्गीकृत करके उनकी समस्याएं भेजना और फिर वहाँ से जो भी प्राप्ति है वो प्राप्त करके उस व्यक्ति तक पहुँचाना और उसके संतुष्टि का प्रमाण पत्र लेना, ये कार्य इसी जन सेवालय के माध्यम से होगा। तो ये एक अलग विभाग, एक अलग सेवालय इसीलिए बनाया गया है।
बारहवां जो सेवालय है उसका नाम है जननी सेवालय। जननी माने माता। तो माताओं की अपनी एक समस्या है, उस समस्या का निराकरण करने के लिए जो विभाग काम करेगा उसका नाम है जननी सेवालय। तेरहवां है बालक सेवालय। स्पष्ट है, कुछ इसमें बताने की आवश्यकता नहीं है। बालकों की जो समस्याएँ हैं उन समस्याओं को सुनने के लिए और अलग विभाग इसीलिए बना दिया कि जो बालकों की सेवाएँ सुनेंगे, धीरे धीरे बालकों की समस्याओं को समझने की उनकी क्षमता बढ़ जाएगी और वो ज़्यादा बेहतर तरीके से बालकों की समस्याओं को सुलझा सकेंगे। इसलिए एक अलग सेवालय ही बना दिया गया जिसका नाम है बालक सेवालय। चौदहवां है विकलांग सेवालय। इसमें भी कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। विकलांग जो व्यक्ति हैं उनकी समस्याएँ अलग तरह की होती हैं, उनका समाधान प्राप्त करने के लिए उसी तरह की विशेषज्ञता वाले लोगों के द्वारा यह केंद्र चलाया जाएगा। वृद्ध सेवालय, वृद्धों की अपनी समस्याएँ। आजकल वृद्धाश्रम जगह जगह पर खुल रहे हैं। जो वृद्धाश्रम खुले हुए हैं उनमें जो संतुष्टि वृद्धों को मिल रही है उसमें और बढ़ोतरी करते हुए कैसे एक वृद्ध को सुंदर वातावरण दे सकेंगे, उनके रहने का, उनकी भोजन आदि का, उनकी दवा आदि का और उनके मानसिक संतोष का उपाय कैसे हम कर सकेंगे, इस तरह का विचार करते हुए इस वृद्ध सेवालय की स्थापना स्थान स्थान पर की जाएगी, ताकि वहाँ पर वृद्धजन आकर के शारीरिक और मानसिक शांति का अनुभव करें और उनका जो, उनकी जो वृद्धावस्था है वो अच्छे से कट जाए। इसी तरह से चिकित्सा सेवालय है, नाम से ही स्पष्ट है कि चिकित्सा के लिए खोला जाएगा जगह जगह पर, ताकि लोग आकर के सही, क्योंकि दो तीन चीज़ें हो रही हैं चिकित्सा के क्षेत्र में, कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो बहुत छिपी हुई हैं, लेकिन जानकार तो जानते ही हैं। जानबूझ करके रोगों को कहीं कहीं बढ़ाया जाता है, जानबूझ करके कहीं कहीं जांच बढ़ाई जाती है, जानबूझ करके लोगों को भर्ती रखा जाता है। बहुत सारे आर्थिक और दूसरे कारण हैं उसके पीछे। तो हम लोग चाहते हैं कि चिकित्सा सेवालय हमारा ऐसा हो जहां आकर के व्यक्ति सचमुच स्वास्थ्य लाभ कर सके और उसको कोई अतिरिक्त भार उसके ऊपर ना पड़े। इसी तरह से शरण सेवालय है। अगर कोई हमारी शरण में आता है तो शरण देने के लिए भी हमारे पास सक्षमता होनी चाहिए और वो बड़ा काम है, क्योंकि कोई अगर शरण मांगने के लिए आया और हम उसको शरण नहीं दे सके तो ये अच्छा नहीं होगा। इसीलिए हमने एक अलग विभाग रखा है जो केवल शरण आए हुए लोगों की रक्षा करने का काम करेगा, उसका नाम है शरण सेवालय।
अठारहवां है सनाथ सेवालय। सनाथ सेवालय का मतलब है, हमने सनाथ उसको कहा है जिसको दुनिया अनाथ कहती है। तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका कोई नहीं है, वो अनाथ कहे जाते हैं। तो जब विश्वनाथ अपने संसार में विद्यमान है तो कोई अनाथ कैसे हो सकता है? इसलिए हमने उनको सनाथ कहा है, क्योंकि उनका एक नाथ तो कम से कम है ही है और वो सक्षम है और उसका नाम है विश्वनाथ। तो तथाकथित जो अनाथ लोग हैं, उनको उनके नाथ विश्वनाथ से मिला करके और उनकी पूरी व्यवस्था करने का कार्य इसी सनाथ सेवालय के माध्यम से किया जाएगा। उन्नीसवां है आदि सेवालय। आदि का मतलब है आदिवासी। ये अलग ही तरह से एक समूह बना हुआ है। वो कहाँ जाए, क्या करे पता नहीं चलता है। सब लोग कहते हैं कि तुम हमारे हो। हिंदू कहते हैं तुम हमारे हो, मुस्लिम कहते हैं तुम हमारे हो, ईसाई कहते हैं तुम हमारे हो। उनको पता ही नहीं चलता है कि हम कौन हैं और क्या हैं। तो इसलिए आदिवासियों के बीच में कार्य करने के लिए एक अलग सेवालय की हम लोगों को आवश्यकता का अनुभव हुआ। इसीलिए आदि सेवालय हम लोगों ने बनाया, जिसके माध्यम से आदिवासियों के सेवा के कार्य हो सकेंगे। इसी तरह से एक अंत्य सेवालय भी बना दिया है। अंत्य का मतलब है वो जो बहुत अंतिम में गिने जा रहे हैं, बहुत पिछड़े हैं, अति पिछड़े जिनको आजकल कहा जाता है। तो वो जो पिछड़े और अति पिछड़े लोग हैं, विशेष करके अति पिछड़े, उनके बीच में कार्य करना है और उसके लिए ये अंत्य सेवालय है। इक्कीसवां सेवालय है संस्कृत सेवालय। संस्कृत सेवालय का मतलब है संस्कृत भाषा की सेवा। इसमें भी बहुत काम करने की ज़रूरत है। ये तो बहुत बड़ा कार्य है, क्योंकि संस्कृत भाषा ही सनातन धर्म की संजीवनी है, मूल है। सनातन धर्म के बारे में आज तक की जितनी भी मेधा है, उसने जो कुछ भी कहा है वो सब संस्कृत में कहा है। तो उसको समझना, समझ करके आज के लोगों के दिल दिमाग तक उसको पहुंचाना, चाहे अनुवाद के माध्यम से हो, चाहे संस्कृत भाषा ही सिखा करके उनको सीधे जोड़ दिया जाए, जो कुछ भी करना है वो सब संस्कृत सेवालय के माध्यम से किया जाएगा, ताकि संस्कृत भाषा के अंदर संरक्षित जो ज्ञान विज्ञान है हमारे पूर्वजों का, वो आम जनता को उपलब्ध कराया जा सके। इसी तरह से संस्कृति सेवालय भी है, जो भारत की संस्कृति है, उस संस्कृति की महत्ता को निरूपित करते हुए लोगों के जीवन में उसको उतारा जाए और लोग उस संस्कृति के अनुसार, उस संस्कृति के अनुसार जीवित जीवन जीते हुए गौरव का अनुभव कर सकें। तेईसवां सेवालय है शुभ संवाद। शुभ संवाद का मतलब है कि हम लोगों से संवाद बनाएंगे।
जिनसे हमारा संवाद नहीं है उनसे भी हम प्रयास करेंगे कि उनसे हमारा आना जाना, बात व्यवहार होने लग जाए, तो सबसे चर्चा बनी रहे ताकि किसी को हम पराया ना समझें और कोई हमसे भी कटा ना रह सके। इसके लिए ये शुभ संवाद सेवालय है। भाषा सेवालय में अभी तो संस्कृत भाषा की बात के लिए एक अलग सेवालय बनाया गया, क्योंकि उसमें बहुत कार्य है, लेकिन और भी भाषाएँ हैं जिनमें अच्छे कार्य हो रहे हैं, उनसे हम पूरे समाज को अवगत कराना और समाज की समस्याओं को उन्हीं की भाषा में बताने के लिए एक भाषा सेवालय की भी आवश्यकता है, अलग अलग भाषाओं में, ताकि जो हमारा ज्ञान विज्ञान है वो अनुवादित होकर के और लोगों के पास तक पहुंच सके। ये कार्य भाषा सेवालय के माध्यम से किया जाएगा। पच्चीसवां है सत्ता सेवालय। सत्ता सेवालय का मतलब आप समझ सकते हैं, सत्ता माने राजनीतिक पद, सरकार। तो लोगों को, लोगों के जीवन में सरकारों का बड़ा तात्पर्य होता है। सरकारें बदल जाती हैं तो लोगों का जीवन बदल जाता है। इसलिए एक अच्छी सरकार जनता को उपलब्ध कराने के लिए कार्य करना सत्ता सेवालय का काम होगा। स्वयं या तो उपलब्ध कराए ऐसी सत्ता, या फिर जो सत्ता है उसके ऊपर प्रभाव डाल करके लोक कल्याणकारी बनाना, सनातन धर्म के विरुद्ध कुछ हो रहा हो तो उसको रोकना, सत्ताधारियों से संपर्क स्थापित करते हुए सदा इस बारे में सचेष्ट रहना, ये सत्ता सेवालय के द्वारा किया जाएगा, इसीलिए सत्ता सेवालय। छब्बीसवां है क्रीड़ा सेवालय। खेल कूद हमारे जीवन का अभिन्न अंग है। इससे तन मन विकसित होता है, सामूहिक भावना विकसित होती है और जय पराजय की भावना को पीछे रखते हुए खेल भावना विकसित होती है, जो कि बहुत ही आवश्यक आवश्यक होती है किसी भी समाज के लिए। तो ये क्रीड़ा सेवालय के माध्यम से इस तरह की भावना विकसित करने का कार्य किया जाएगा। नाद सेवालय है। ये नाद का मतलब क्या है? तो हमारे यहाँ स्वर विज्ञान है और इस स्वर विज्ञान के द्वारा हम स्वर साधना कर सकते हैं। स्वर साधना का जो कार्य है वो नाद सेवालय के द्वारा होगा। इसी तरह से संबंध सेवालय है अट्ठाईसवां। जो संबंध हैं हमारे, इन संबंधों के बारे में लोगों को समझाना, संबंध कितने महत्वपूर्ण होते हैं, कितने तरह के होते हैं, इन संबंधों में काई अगर लग जाए तो उसको कैसे निकाला जा सकता है, इस तरह की जो काउंसलिंग का कार्य है ताकि संबंध अपनी जगह पर सुरक्षित रहें, उनकी महिमा और गरिमा सुरक्षित रहे, इसका जो कार्य है वो संबंध सेवालय के माध्यम से किया जाएगा। इसकी भी बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि कोई न कोई किसी न किसी से किसी न किसी रूप में अवश्य संबंधित है, जुड़ा हुआ है, और इन संबंधों को एक अच्छी दिशा देने की, एक अच्छा स्वरूप देने की और बनाए रखने की, गहरा करने की आवश्यकता सामाजिक दृष्टि से होती है तो वो कार्य संबंध सेवालय के माध्यम से किया जाएगा। व्यवहार सेवालय है छोटी छोटी बातें हैं व्यवहार की, उनको निभाना। जो लोग आ गए अपने मठ में, आश्रम में, अपने संसद में, उनके साथ अच्छा व्यवहार करना, ये सब कार्य, उनकी देख रेख का कार्य जो है, लोगों ने खा लिया है कि नहीं, पी लिया है कि नहीं, आए तो उनको किसी ने स्वागत किया कि नहीं किया आदि जो व्यवहार है, ये सब व्यवहार का कार्य इसी सेवालय के माध्यम से होगा। तीसवां सेवालय है संदेश सेवालय। जो संदेश हैं, परम धर्म संसद के संदेश हैं, शंकराचार्य जी के संदेश हैं अथवा महापुरुषों के संदेश हैं, उन संदेशों को जो सत संदेश हैं जिससे जीवन में गतिशीलता आती है, जीवन परिवर्तित होता है, ऊंचा उठता है, ऐसे संदेशों का संग्रह करना, संग्रह करके उसको जनता के बीच में पहुंचाना। और विशेष करके जो परम धर्म संसद के प्रथम वार्षिक अधिवेशन चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा के दिन जो परम धर्म संसद के परमाराध्य परम धर्माधीश के द्वारा संदेश प्रतिवर्ष दिया जाएगा समाज के लिए, उस संदेश को वर्ष के अंत तक हर घर तक पहुंचा देना, बल्कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी हर घर में पहुंचा देना, ये कार्य इसी संदेश सेवालय के माध्यम से होगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। करोड़ों घरों में जैसे ही संदेश आया वैसे ही पहुंचा देना, महीने भर में संदेश पहुंचा करके खाली होना। तो ये जो संदेश है जब जाता है तो लोगों को प्रेरित करता है, तो ये बड़ा काम है, इसीलिए इसके लिए एक अलग संदेश सेवालय बनाया गया है, इसी के माध्यम से ये कार्य होगा। अगला संदेश सेवालय है वेद सेवालय। तो वेद सेवालय नाम से ही स्पष्ट है, इसमें वेदों की रक्षा के लिए कार्य होगा। माने वेदों का के जो ग्रंथ हैं उन ग्रंथों की रक्षा करना, नए ग्रंथों का प्रणयन करना, मुद्रित करवाना, सर्कुलेट करना, और साथ ही साथ जो वैदिक हैं, जो वेदा वेदाध्ययन कर रहे हैं, उन वैदिकों से संपर्क रखना, उनकी समस्याओं को देखना, कहीं उनके पास कोई समस्या तो नहीं आ रही है, अध्ययन अध्यापन बढ़ाना, छात्र उपलब्ध कराना आदि जो कार्य हैं वो सब इसी वेद सेवालय के माध्यम से वेद संबंधी किए जाएंगे। बत्तीसवां है पुराण सेवालय। जैसे वेद के बारे में बताया, ऐसे ही पुराणों की भी रक्षा की आवश्यकता है। वो पुराणों में बहुत सारी ऐसी उपयोगी चीज़ें हैं जो हमारे जीवन को बहुत उत्तम बना सकती हैं। उनका प्रचार प्रसार और जैसे वैदिक होते हैं कि ये सामवेदी हैं, ये ऋग्वेदी हैं, ये यजुर्वेदी हैं, इसी तरह से हम लोगों का विचार है कि चलते फिरते पुराण मूर्ति उत्पन्न किए जाएं। ये श्रीमद् भागवत हैं, तो वो जो श्रीमद् भागवत हो जाए वो श्रीमद् भागवत को ही जीवन पर्यंत अध्ययन करता रहे। जब वो पूरा जीवन इसमें लगा देगा एक ही पुराण में, तो बहुत कुछ इसी श्रीमद् भागवत से निकाल करके समाज के लिए उपलब्ध करा देगा। इसी तरह से दूसरे पुराण भी हैं, पुराण और उपपुराण आदि, इन सब का संरक्षण संवर्धन इसी पुराण सेवालय के माध्यम से किया जाएगा। तैंतीसवां जो सेवालय है वो है प्रयोग सेवालय। क्या हो गया है कि हम लोगों ने पुराणों में और वेदों में और हमारे अच्छे ग्रंथों में बहुत कुछ निरूपित किया गया है हमारे पूर्वजों के द्वारा, लेकिन अब हम उनके ऊपर कोई प्रयोग नहीं कर रहे हैं नया। हमारे पास ना तो प्रयोगशाला है उस तरह की और ना तो प्रयोग करने की हमारी कोई इच्छा या प्रवृत्ति है। तो हम चाहते हैं कि फिर से प्रयोग धर्मिता को बढ़ावा दिया जाए इसी प्रयोग सेवालय के माध्यम से। और जो जो बातें, जैसे विमान शास्त्र हमारे भरद्वाज मुनि ने बनाया है, उसी को लेकर के कुछ विमान शास्त्र आगे बढ़ा और धीरे धीरे अब विमान उड़ रहे हैं आकाश में। सौ सवा सौ साल के पहले ऐसी परिस्थिति नहीं थी, कोई नहीं जानता था कि विमान से यात्रा हो सकती है, लेकिन हमारे शास्त्र कहते थे। अब कुछ लोगों ने उसका प्रयोग किया, लेकिन अभी भी जिस तरह के विमान की बात हमारे यहाँ कही गई है वैसा विमान अभी भी नहीं बन पाया है। ईंधन, ध्वनि, पर्यावरण को नुकसान, ये सब बचाते हुए जिस तरह के विमानों की कल्पना हमारे शास्त्रों में की गई है, अभी भी वैसे विमान तो मार्केट में नहीं आए। ऐसी परिस्थिति में उस तरह के विमानों के बारे में अगर अन्वेषण करना हो तो हम कहाँ जाएंगे? कहीं ना कहीं तो हमको प्रयोग करने पड़ेंगे। इसी तरह से बहुत सारी दूसरी चीज़ें भी हैं। अब हम पंचीकरण अपने वेदांत के विद्यार्थियों को बताना चाहते हैं कि पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, ये पांच तत्व हैं। इन पांच तत्वों को परस्पर मिला दिया, इसकी इतनी मात्रा, इसकी इतनी मात्रा, तो ये हो गया। अब ये प्रायोगिक हो सकता है, अगर हम एक बार दिखा दें करके तो बच्चा बहुत जल्दी समझ जाएगा, लेकिन हम नहीं कर सकते। इसी तरह से कोई पूजा सीखना चाहता है, कोई संध्या सीखना चाहता है, अब हमने किताब दे दी उसको, दे ये लो, आचमन कर लेना, प्राणायाम कर लेना, ये कर लेना, लेकिन कहीं कोई बैठ करके उसको दिखा दे कि ऐसे प्रयोग होता है, यज्ञ कैसे किए जाते हैं, अनुष्ठान कैसे किए जाते हैं, तो ये सब प्रायोगिक करके दिखा देने के लिए भी किसी न किसी प्रयोगशाला की आवश्यकता है। और उसी प्रयोगशाला को हम लोगों ने प्रयोग सेवालय के नाम से एक विभाग के रूप में स्थापित किया है, जिसमें हम धार्मिक आध्यात्मिक प्रयोग करेंगे और प्रयोगों के माध्यम से जो प्रयोग हमारे सफल होंगे उनको हम जनता के बीच में उपलब्ध कराएंगे कि देखिए हमने ये प्रयोग किया और इसके इतने प्रतिशत परिणाम हैं। और अगर अच्छे परिणाम हैं तो जैसे बाकी चीज़ों का परीक्षण होता है, बाद में समाज में उसको स्थापित कर दिया जाता है, ऐसे धार्मिक चीज़ों को भी हम स्थापित कर सकेंगे। अभी तक क्या है कि लोग कहते हैं कि अरे कह दिया, कहने से क्या होता है? जब हम करके दिखाएँगे तो उसका अंतर अलग तरह से पड़ेगा। धार्मिक क्षेत्र में प्रयोग जो है वो बहुत दिनों से बंद है। हम चाहते हैं कि फिर से उस प्रयोग को आरंभ किया जाए, इसके लिए प्रयोग सेवालय। चौंतीसवां है प्रकाशन सेवालय। नाम से ही स्पष्ट है, प्रकाशन का कार्य इसके माध्यम से होगा। बहुत सारी चीज़ें प्रकाशित करनी होती हैं। कभी राजपत्र माने हमारा धर्मपत्र प्रकाशित होना है, कभी धर्मादेश प्रकाशित होना है, कभी धर्मग्रंथ प्रकाशित होने हैं। तो ये सब प्रकाशन के जो कार्य हैं, जो दैनिक समाचार पत्र हैं, अगर हम लोगों ने आरंभ किया, मासिक हैं, त्रैमासिक हैं, ये सब कहाँ से प्रकाशित होंगे? तो इनके लिए एक प्रकाशन सेवालय की आवश्यकता महसूस की गई है और वो ये कार्य करेगा। इसी तरह से अगला है पैंतीसवां मुद्रण सेवालय। मुद्रण माने छपाई। तो जो प्रकाशन के लिए चीज़ आएगी उसका मुद्रण भी कराना होगा, तो मुद्रण कराने का कार्य मुद्रण सेवालय में होगा। छत्तीसवां है लेखन सेवालय। सनातन धर्म के बारे में बहुत सारी चीज़ें लोग जानना चाहते हैं, लेकिन समसामयिक लेखों के माध्यम से उस कार्य को किया जाना थोड़ा सा मंद गति में दिखाई दे रहा है। लेखक हमारे पास अच्छे नहीं हैं जो समय के अनुसार लिख करके सरल भाषा में लोगों तक पहुँचा सकें। अखबारों में एक संपादकीय पृष्ठ होता है जिसमें इस तरह के समसामयिक लेख छापे लिखे जाते हैं। आजकल बहुत सारे लेख ऐसे लिखे जाते हैं, प्रतिदिन अखबारों में छपते भी हैं, लेकिन उनमें कोई सनातन धर्मी दृष्टिकोण रखने वाला लेखक बहुतायत में न होने के कारण वो जैसे के तैसे सनातन के विरुद्ध भी लेख आ जाते हैं और कोई लेख लिखने वाला नहीं है, उनका काउंटर करने वाला नहीं है। तो इसलिए एक ऐसा विभाग हो जिसमें लेखन की प्रवृत्ति को, विशेष करके सनातन धर्म के पक्ष में लेखन की प्रवृत्ति को बढ़ावा दिया जाए। जो लोग इस लेखन कार्य को अपनाएं उनको उसके लिए पारिश्रमिक, पारितोषिक जो कुछ भी आवश्यक हो दिया जाए, उनको प्रेरणा दी जाए, ताकि अधिक से अधिक लेख लोग लिखें और लिख करके उनको समाज में फैलाया जाए। उससे वातावरण बनता है और लोग इस तरफ उन्मुख होते हैं। तो ये कार्य उनके द्वारा होगा। इसी तरह से सैंतीसवां है प्रवचन सेवालय। जो कार्य लेखन के माध्यम से लेखकगण करेंगे वही कार्य जो प्रवक्ता हैं, जिनको अच्छी तरह से बोलना आता है, अपनी बात को वो खड़े होकर के सबके बीच में अभिव्यक्त कर सकते हैं, संप्रेषित कर सकते हैं, ऐसे लोगों के लिए प्रवचन सेवालय है। ऐसी क्षमता, मेधा, प्रतिभा जिसके अंदर है उसको छांटना, फिर उसको इस कार्य के लिए तैयार करना और फिर उसका संरक्षण करना, उसको मंच उपलब्ध कराना, ये सब कार्य इसी प्रवचन सेवालय का होगा। अड़तीसवां है वाचन सेवालय।
बहुत से लोग पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनके पास पुस्तक नहीं है, तो स्थान स्थान पर वाचन सेवालयों की स्थापना कर दी जाए और उसमें सदग्रंथ रख दिए जाएं। कोई आए तो बैठ करके पढ़ सके, पढ़ करके वहीं पर पुस्तक रख करके चला जाए। तो इसकी भी आवश्यकता है, इसके लिए वाचन सेवालय होगा। उनतालीसवां है सत साहित्य सेवालय। बहुत से लोग कहते हैं हम यहाँ बैठ करके नहीं, हमारे पास है क्षमता, हम अगर सत साहित्य हो तो उसको खरीद करके ले जाएंगे, अपने घर में अपने ढंग से बैठ करके अपने समय पर पढ़ेंगे। तो उनको साहित्य की उपलब्धि कराना, उनकी आकांक्षाओं के अनुरूप साहित्य का प्रकाशन प्रकाशन सेवालय करेगा, मुद्रण मुद्रण सेवालय करेगा और उसको उपलब्ध कराने का काम सत साहित्य सेवालय करेगा। इतना ही नहीं, आजकल क्या हो गया है कि पूजा पाठ के लिए भी, धर्म कार्य के लिए भी जो वस्तुएं बाजार में मिल रही हैं, उनकी गुणवत्ता, उनकी पवित्रता पर भरोसा नहीं किया जा सकता। एक उदाहरण के लिए हम आपको बताना चाहेंगे कि आजकल पूजा घी मिलता है। वो जो पूजा घी है वो थोड़ा सस्ता होता है और घी से, लेकिन असल में वो घी होता ही नहीं है, वो चर्बी होती है, वो पशुओं के द्वारा प्राप्त की जाती है। अब उसको पूजा घी बना करके प्रस्तुत कर दिया। अब पूजा घी के नाम पर हमने उसको पूजा करने जाते समय खरीद लिया, ले जा करके देवता के सामने जला दिया। देवता क्या करेंगे? उसको स्वीकार करेंगे। तो देवता तो उसको स्वीकार नहीं करेंगे और आसुरी शक्तियाँ उसको स्वीकार कर लेंगी। तो हम करेंगे देवता की पूजा और बलवान होंगी आसुरी शक्तियाँ। इसी तरह से भोजन की सामग्री है, भगवान को भोग लगाने के लिए कहीं भी हम जाते हैं, मिठाई खरीदते हैं, कुछ खरीदते हैं, उनमें मिलावट है, उनमें अशुद्धियाँ हैं। तो इसलिए पूजा के लिए शुद्ध जल, शुद्ध फल, शुद्ध मिष्ठान, शुद्ध भोग की सामग्री, शुद्ध घी आदि उपलब्ध कराने का कार्य भी किसी न किसी को करना पड़ेगा, क्योंकि लोग पैसा तो दे रहे हैं लेकिन शुद्ध उनको उपलब्धि नहीं हो रही है। तो ये कार्य सत साहित्य सेवालय के माध्यम से हो लोगों को, ताकि शुद्ध वस्तु, पवित्र वस्तु मिल सके। ये बड़ा दायित्व है और इस दायित्व को निभाने का कार्य सत साहित्य सेवालय के माध्यम से मिलेगा। इसी तरह से चालीसवां है सृजन सेवालय। सृजन का मतलब सर्जन से है, सर्जना करना, नई चीज़ें बनाना। तो इस तरह की कुछ लोगों की प्रवृत्ति होती है जो नए नए अन्वेषण करते रहते हैं, नया नया सर्जन करते रहते हैं। उनकी प्रतिभा को इस सेवालय के माध्यम से हम लोग गति प्रदान करेंगे, प्रोत्साहन प्रदान करेंगे और ये सृजन सेवालय नए नए सृजन, नई नई कल्पनाओं को मूर्त रूप देगा। विद्या सेवालय इकतालीसवां है। विद्या सेवालय के माध्यम से हम विद्या की सेवा करेंगे। जगह जगह पर गुरुकुलम, जगत गुरुकुलम खोला जाएगा, जिसमें परंपरागत विद्या को प्राप्त करके विद्यार्थी कृतकृत्य होगा। उसको इस बात का पछतावा नहीं रहेगा कि मैंने कमाने खाने के लिए तो विद्या सीखी, लेकिन केवल शरीर पोषित हो रहा है, मन मेरा पोषित नहीं हो पा रहा है, क्योंकि मैंने मन को संतुष्ट करने वाली विद्या तो सीखी ही नहीं। तो इसलिए तन मन दोनों को संतुष्ट कर देने वाली जो हमारी गुरुकुल प्रणाली है, उसको पुनर्जीवित करते हुए इसी विद्या सेवालय के माध्यम से हम जगत गुरुकुलम की शाखाएँ स्थापित करेंगे और उसमें बच्चों को आधुनिक होते हुए भी जड़ों से जुड़ा हुआ बनाना चाहेंगे। बयालीसवां है शिक्षा सेवालय। विद्या एक अलग वस्तु है और शिक्षा एक अलग वस्तु है। शिक्षा में उच्चारण आजकल सबसे बड़ी समस्या हो गई है, उच्चारण करना मुश्किल हो गया है। अगर हम किसी से कहते हैं कि एक श्लोक बोल दो, अब एक बहुत प्रचलित श्लोक हो गया है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुदेवो महेश्वर। अब इसको लोग बोलते हैं गुरुर् ब्रह्मा, माने गुरुर माने अहंकार, यही ब्रह्मा हो गया, यही विष्णु हो गया। अथवा आगे जो विसर्ग आदि हैं उनके बारे में भी ध्यान नहीं देते हैं। तो ये जो अशुद्ध उच्चारण की पद्धति है, इसको संभालना बहुत आवश्यक है। इसलिए ये जो शिक्षा सेवालय है, वो लोगों को शुद्ध उच्चारण के बारे में सचेत करेगा, लोगों की मदद करेगा। जो नहीं जानते हैं उनको जा कर के सिखाने के लिए उपलब्ध हो जाएगा कि अगर आप कहें तो पंद्रह मिनट में हम आपको ये श्लोक शुद्ध उच्चारण बता सकते हैं। तो अगर कोई चाहेगा तो हमारे इसी शिक्षा सेवालय के द्वारा निकला हुआ जो बच्चा है वो लोगों को शुद्ध उच्चारण कुछ जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनका सिखा देगा। इस बारे में एक जागरूकता लेकर के आएगा, वातावरण बनाएगा। ये कार्य शिक्षा सेवालय के द्वारा होगा। न्याय सेवालय आप जानते ही हैं, बहुत बड़ा काम है। जगह जगह धार्मिक मुकदमे चल रहे हैं, लोगों को धार्मिक वकील नहीं मिल पा रहे हैं। वकील लिखना कुछ चाहता है, लिख कुछ देता है, जज कुछ फैसला कर देता है। तो ऐसे न्याय क्षेत्र के जानकार उत्पन्न करना बहुत ज़रूरी है, जो सनातन धर्म की बात समझते हों, ज़रूरत पड़ने पर वैसा ही दावा बना सकें और वैसी ही बहस कर सकें और अपील तैयार कर सकें, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट तक आवश्यक हो तो जा सकें। इस तरह के न्याय क्षेत्र में सनातन धर्म की मदद करने के लिए जिस विभाग की आवश्यकता है उसको न्याय सेवालय के रूप में हम लोगों ने रखा है और इसी के माध्यम से इस कार्य को किया जाएगा। प्रशिक्षण सेवालय है, बहुत सारे कार्य हम लोगों के आएंगे भविष्य में जिनके लिए हमको प्रशिक्षण करने की आवश्यकता होगी, तो ये सेवालय ये कार्य करता रहेगा। ये प्रशिक्षण सेवालय पहले प्रशिक्षण देगा किसी भी चीज़ का कि ये काम इस तरह से करना है, और साथ ही साथ हर वर्ष या दो वर्ष में जो रिफ्रेशर पुनश्चर्या पाठ्यक्रम होता है तो पुनश्चर्या भी करेगा कि नई चीज़ें इतनी जुड़ गई हैं, आपको पिछले प्रशिक्षण के समय में ये बात बताई गई थी, अब समाज में इतना और परिष्कार हो चुका है तो उसके लिए आप भी परिष्कृत हो जाइए। तो पुनश्चर्या पाठ्यक्रम और साथ ही साथ में प्रशिक्षण का कार्यक्रम इसी विभाग के द्वारा किया जाएगा, जिसका नाम है प्रशिक्षण सेवालय। इसी तरह से पुरस्कार सेवालय है। हम लोगों ने सोचा है कि एक पुरस्कार सनातन धर्म की ओर से स्थापित किया जाना चाहिए, जो पुरस्कार इतना बड़ा हो कि सनातन धर्म की गरिमा के अनुरूप हो। देखिए, विश्व में कई पुरस्कार ऐसे हैं जिनकी पूरे विश्व में चर्चा होती है। जब एक पुरस्कार ऐसा है जो दिया जाता है तो पूरे विश्व के अखबारों में छपता है उस व्यक्ति का नाम और उस पुरस्कार का नाम। क्या हम सनातन धर्मी ऐसा कोई पुरस्कार स्थापित नहीं कर सकते? और अगर करेंगे तो सनातन धर्म के प्रति भी बड़े-बड़े लोग काम करने लगेंगे। तो इसलिए एक बड़ा पुरस्कार सनातन धर्म की तरफ से स्थापित किया जाए और प्रतिवर्ष उसको समारोहपूर्वक हम लोग प्रदान कर सकें, इसके लिए ये पुरस्कार सेवालय है, इस बारे में चर्चा करने के लिए। इसी तरह से सत्संग सेवालय है। सत्संग की बड़ी आवश्यकता होती है। जैसे घर में सवेरे, दोपहर, शाम तीन बार झाड़ू पोछा लगाया जाता है, कम से कम तीन नहीं तो दो बार, दो बार नहीं तो कम से कम एक बार तो सब घरों में लगाया ही जाता है। उसी तरह से ये तो घर की सफाई हो गई। शरीर की सफाई के लिए प्रतिदिन स्नान किया जाता है। कुछ लोग दो बार करते हैं, कुछ लोग एक ही बार करते हैं, कम से कम एक बार तो दिन में हो जाता है। इसी तरह से हमारे मन की सफाई की भी प्रतिदिन आवश्यकता है। मन की सफाई के लिए कोई कार्यक्रम चलता ही नहीं। इसीलिए हम लोग सोचते हैं कि सत्संग सेवालय के माध्यम से दैनिक सत्संग का एक कार्यक्रम बना दिया जाए, जिसके माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति को थोड़ा सा सत्संग प्रतिदिन प्राप्त हो जाए, ताकि उसका मन भी पवित्र रहे। जो उसमें गड़बड़ियाँ आई हैं उनको तत्काल कच्चे में ही निकाल दिया जाए। होता क्या है कि कोई गड़बड़ी आ जाती है, फिर धीरे धीरे वो जब जड़ जमा लेती है, जब उसका नुकसान दिखाई देने लगता है, तब हम उसको जा कर के उखाड़ करके फेंकना चाहते हैं। तब तक तो उसकी जड़ें इतनी हो जाती हैं कि व्यक्ति के साथ साथ माने उस बुराई को हम उखाड़ते हैं, व्यक्ति ही उखड़ जाता है। तो इतनी परिस्थिति ना आए, प्रतिदिन जैसे घर का झाड़ू पोछा है, जैसे शरीर का स्नान है, ऐसे ही मन का भी संशोधन हो जाए, इसके लिए सत्संग सेवालय। सैंतालीसवां है परीक्षण सेवालय। परीक्षण सेवालय का मतलब है कि हम परीक्षा लेंगे। जरूरी नहीं कि हमने पढ़ाया हो, लेकिन आपने अगर कहीं भी पढ़ाई कर ली है तो हम परीक्षा लेंगे और परीक्षा लेकर के हम प्रमाण पत्र आपको देंगे कि इन्होंने इतना बारे में हमारे सामने परीक्षा दी और इतना इनको आता है। तो वो सर्टिफिकेट आपका कहीं ना कहीं काम आएगा। तो हम ये व्यवस्था भी बनाना चाहते हैं कि हमारे पास एक ऐसा सर्टिफिकेशन डिपार्टमेंट हो जो परीक्षा ले और परीक्षा लेकर के जो, जो उस कोर्स को पास करे, उसको एक तो सर्टिफिकेट दे और दूसरे कुछ उपहार भी, कुछ पारितोषिक भी दे, ताकि लोगों की पढ़ने की, लिखने की और जानने की प्रवृत्ति बढ़े। अड़तालीसवां है स्वर्णाक्षर सेवालय। तो हमने पहले ही एक स्वर्णाक्षर ग्रंथ निर्मित किया है। इसलिए निर्मित किया है क्योंकि बचपन से हम सुनते चले आए थे कि आपका नाम स्वर्णाक्षरों में लिखा जाएगा, स्वर्णाक्षरों में लिखा जाएगा। तो जब बड़े हुए हम तो हमने खोजना शुरू किया कि भाई वो किताब कहाँ है जिसमें नाम अच्छा काम करने वालों का नाम स्वर्णाक्षरों में लिखा जाता है। तो पूरे विश्व में हमने खोज लिया, इंटरनेट पर सर्च मार दी, लेकिन कहीं पर भी ऐसा कोई ग्रंथ नहीं मिला जिसमें अच्छा काम करने वालों का नाम सोने के अक्षरों से लिखा जाता हो। तो हमने सोचा कि ऐसी किताब नहीं है तो बना देना चाहिए। तो हमने वो किताब बना दी, उसका नाम रखा है स्वर्णाक्षर ग्रंथ, और उसमें सबसे पहला नाम हमने अपने गुरुजी का लिखा था, बड़ा समारोह उसका हुआ था। उसके बाद से वो आगे नहीं बढ़ पाया है, लेकिन उसको बढ़ाना है। तो उसकी पूरी एक प्रक्रिया है, कैसे स्थानीय स्तर पर पहले कागज़ों में नाम आएगा सूची में, फिर उसके बाद फिर उसके ऊपर के स्तर पर ताम्राक्षर में, फिर उसके ऊपर राजताक्षर में, और उसके ऊपर स्वर्णाक्षर में ग्रंथ में नाम लिखा जाएगा। तो ये सब ग्रंथ हम लोगों ने स्थापित कर दिए हैं और इस प्रक्रिया को आगे चलाने के लिए यह स्वर्णाक्षर सेवालय विभाग होगा। निर्णय सेवालय। निर्णय सेवालय इसलिए है कि एक तो जो बहुत महत्वपूर्ण निर्णय हुए हैं, पूरे संसार में हर जगह निर्णय ही तो निर्णय हो रहे हैं, लेकिन कुछ निर्णय ऐसे हैं जो बहुत प्रभाव डालते हैं लोगों के ऊपर। तो उन निर्णयों को प्राप्त करना, प्राप्त करके उसकी कॉपी रखना और आवश्यकता पड़ने पर उस निर्णय को तुरंत निकाल करके सामने रख देना कि ये निर्णय यहाँ पर पहले इसी संदर्भ में हो चुका है। नज़ीर जिसको कहते हैं, साइटेशन जिसको कहते हैं। तो ये न्यायालयों में अभी होता है, बहुत सारे साइटेशन होते हैं, तो वो न्याय के, कानून के मामले के होते हैं, धार्मिक मामलों के नहीं होते हैं। कभी यहाँ पर धार्मिक मामला ये आया था, फिर ऐसे ऐसे विचार करके ऐसा निर्णय लिया गया था, वो निर्णय ले लिया, वहीं पर विलीन हो गया। अब हमको फिर से वैसी समस्या आई, अब हम फिर से उतने बड़े विद्वानों को इकट्ठा करें, फिर से उतना विचार करें। अगर वही निर्णय सुरक्षित रखा गया होता जिसमें प्रक्रिया पूरी लिखी गई थी, तो आज हमारे काम आ जाता। तो इसलिए धार्मिक क्षेत्र के लिए जितने निर्णय जहाँ जहाँ जब जब होते हैं, उन सब निर्णयों का संग्रह करके उसको रखना और ज़रूरत पर उसको उपलब्ध कराना, ये आवश्यक समझ करके ये निर्णय सेवालय हम लोगों ने स्थापित किया है कि आगे आने वाले दिनों में इस तरह का संग्रह हमारे पास होगा तो इससे जनता को बड़ा लाभ होगा। जाने कितने अवसर ऐसे आते हैं जब ऐसी परिस्थितियाँ निर्मित हो जाती हैं, अगर उनको ठीक ढंग से लिपिबद्ध कर लिया जाए और उनको सुरक्षित रख लिया जाए तो वो बहुत काम के होंगे, लोगों को तत्काल रोशनी दे देंगे, तत्काल उनको समझ विकसित कर देंगे।
इसी तरह से प्रमाणन सेवालय है पचासवां। प्रमाणन का मतलब है कि सर्टिफिकेशन, हम प्रमाणित करेंगे। क्या प्रमाणित करेंगे? तो प्रमाणन सेवालय में हम लोगों ने ये सोचा है कि जैसे I S I मार्का है अपने देश में गुणवत्ता के लिए, कि ये I S I मार्का इसमें लगा है, इसका मतलब ये गुणवत्ता वाली वस्तु है, वस्तुओं के लिए है। इसी तरह से आजकल आ गया हलाल का सर्टिफिकेशन कि ये हलाल है। हलाल है मतलब हराम नहीं है, माने इसको मुसलमान खा सकता है, पी सकता है, उपयोग कर सकता है। मुसलमानों ने ये चलाया हुआ है। लेकिन सनातन धर्मियों के पास ऐसा कोई प्रमाणन नहीं है। सनातन धर्मी क्या खाए क्या ना खाए, इसके लिए कोई प्रमाण ना होने का परिणाम यह हो रहा है कि अंडा मिला करके केक बना दिया गया है। जो अंडे नहीं खाते वो भी उसको ले जाके केक के नाम पे खा रहे हैं, उनको पता ही नहीं कि इसमें अंडा है, और पता भी है तो ध्यान नहीं दे रहा है। इसी तरह से कहीं बछड़े का खून मिला है, कहीं गाय का खून मिला है, कहीं कुछ मिला है, कहीं मछली का तेल मिला है, जाने क्या क्या है। अब अगर इस तरह का विचार हमारे जैन भाई तो करते हैं इस मामले में, लेकिन हिंदू लोग अभी इस तरह का विचार नहीं करना है। मुसलमान करता है कि ये हलाल है कि नहीं है, मैं सब चीज़ नहीं खाऊंगा, हलाल जो होगा वही खाऊंगा। जैन करता है, लेकिन हम हम नहीं करते, तो हमें भी करना चाहिए। तो इसके लिए हम चाहते हैं कि एक प्रमाणन हमारी तरफ से परमधर्मसंसद् की ओर से आए और वो इसी विभाग के द्वारा नियंत्रित किया जाए, जिसमें हम लोग एक प्रमाण दें, एक मुहर हमारी लगे कि हाँ ये सनातन धर्मी इस इस वस्तु का उपयोग कर सकते हैं, जिस पर वो प्रमाण पत्र हो वो उनके लिए योग्य है, और उसके लिए हम लोग एक क्राइटेरिया बनाएंगे और जहाँ जहाँ निर्माण हो रहे हैं वहाँ पर अपने इंस्पेक्टर रखेंगे, चीज़ों को देख करके तब वो प्रमाणन दिया जाएगा। तो वो कार्य इसी विभाग के द्वारा होगा। इक्यावन और बावन ये दो विभाग ऐसे हैं, एक है आय सेवालय और एक है व्यय सेवालय। इतनी बड़ी संस्था होगी तो इसकी आय बढ़ाने के लिए, जो आय हो रही है उसका रिकॉर्ड रखने के लिए आवश्यक है कि एक विभाग हो, और इसी तरह से व्यय के बारे में भी। तो आय व्यय एक ही में नहीं रख करके हम लोगों ने अलग रखा है, क्योंकि आय करना एक अलग काम है और व्यय करना एक अलग काम है। तो आय करने वाले लोग आय बढ़ाएं, उनकी यही विशेषज्ञता हो कि हम कैसे भंडार भरा रखेंगे, और व्यय करने वाले सही तरह से उसका विनियोग करें, अपव्यय ना होने दें। तो ये कार्य इन विभागों के द्वारा किया जाएगा। तिरपन है योजना सेवालय।
बिना योजना के कोई कार्य किया जाता है तो बाद में दिक्कत होती है, इसलिए हमारे देश में पंचवर्षीय योजना बनाने के लिए योजना आयोग बना हुआ था, जिसको अब नीति आयोग कहा जाता है। इसी तरह से <clears throat> सर्वत्र योजनाएँ बनती हैं। तत्काल की योजना, कुछ दिनों की योजना और बहुत लंबी योजना। तो कम से कम सौ साल की योजना तो हम लोगों के पास होनी ही चाहिए और तत्कालिक योजनाएँ भी होनी चाहिए, पंचवर्षीय भी होना चाहिए, दस वर्षीय भी होनी चाहिए। उसी योजना के आधार पर हम लोग कार्य करें। तो ये योजना बनाने का जो कार्य है वो योजना सेवालय के द्वारा बनेगा सनातन धर्म की रक्षा के लिए और दूसरी व्यवस्थाओं के लिए। कैसे हम योजना बना करके कार्य करें ताकि हमारा किया हुआ व्यर्थ ना हो और हमारी जो दिशा है उसी दिशा में मददगार साबित हो सके। चौवन है सांख्यिकी सेवालय। सांख्यिकी का मतलब होता है डाटा, आंकड़े। तो हमारे पास धार्मिक मामले के आंकड़े होने चाहिए। कितने मंदिर हैं, कितने मंदिर एक एकड़ वाले हैं, कितने मंदिर दो बिस्वा वाले हैं, कितने मंदिर में कितने देवता हैं, कितने पुजारी हैं, कितने पुजारी किस वर्ण के हैं, कितने पुजारी किस प्रदेश में हैं, ये सब दुनिया भर के आंकड़े हैं। कितने संन्यासी हैं, कितने दंडी हैं, कितने बिना दंड के हैं, कितने किस एज ग्रुप के हैं। अगर ये सब जानकारी हमारे पास होगी तभी तो हम उनके वेलफेयर के लिए कोई योजना बना सकेंगे, तभी तो हम उसके में कुछ काम कर सकेंगे। तो ये आंकड़े हमारे पास सारे संरक्षित होने चाहिए, विशेष करके धर्म के मामले के। तो इसके लिए ये सांख्यिकी सेवालय है। तो ये चौवन हमने अभी बता दिए और चौवन जो बाकी रह गए हैं उनको भी अगली बैठक में बता देंगे। इसको आप लोग लिपिबद्ध करिए, फिर संशोधन कर दिया जाएगा। संशोधन के बाद तब ये लोगों के सामने जाएगा ताकि लोग समझ सकें कि हमारा आशय इनके पीछे क्या है, सेवालयों के निर्माण के पीछे। नारायण। तो पचपनवा सेवालय है वो रक्षा सेवालय है। अपने लोगों की, अपनी संपत्तियों की, अपनी मर्यादा की, अपने मनोबल की, अपने शास्त्रों की रक्षा, ये भी एक बड़ा प्रश्न है और इसीलिए इसके लिए एक विभाग रक्षा सेवालय बनाया गया है। अगला छप्पनवा अनुसंधान सेवालय है। स्पष्ट ही है, जितने तरह के अनुसंधान होंगे वो सब इस सेवालय के अंतर्गत होंगे। इसी तरह से अन्वेषण, खोजें होती हैं, तो जो खोज के काम होंगे वो सब अन्वेषण सेवालय के अंतर्गत होंगे। और आविष्कार, देखिए, अनुसंधान, अन्वेषण और आविष्कार, ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं, इसलिए इन तीनों के लिए एक अलग विभाग बनाया गया है। आविष्कार सेवालय में आविष्कार होगा, अन्वेषण सेवालय में अन्वेषण होंगे और अनुसंधान सेवालय में अनुसंधान होंगे। निधान सेवालय, निधान का मतलब है खजाना। तो इसमें आर्थिक जो खजाना है हमारा, वो इसके अंतर्गत आएगा। इसी तरह से विधान सेवालय है। विधान माने विधि का निर्माण, परस्पर संस्था को संचालन करने के लिए जो विधियों, जिन विधियों का निर्माण करने की आवश्यकता होगी अथवा दूसरी जिन विधियों के बारे में कोई जानना चाहेगा, वो ये विभाग बताएगा। आपदा सेवालय स्पष्ट ही है, जब कहीं पर विपत्ति आपत्ति आएगी, आपदा आएगी तो वहाँ पर सेवा करने के लिए यही विभाग सक्रिय रहेगा। संसद सेवालय परम धर्म संसद के भवन का निर्माण करेगा, उसका रखरखाव करेगा और उसमें सुव्यवस्था बनाएगा। जब संसद चलेगी तो संसद की कार्यवाही चलाने के लिए जो सहयोग है वो भी इसी के द्वारा दिया जाएगा। इसी तरह से तिरसठवां है निर्माण सेवालय। निर्माण का मतलब है जहाँ जहाँ हमको जो जो भी निर्माण करने हैं, कहीं मठ निर्माण करना है, कहीं विद्यालय भवन निर्माण करना है, कहीं चार दीवारी बनाना है, कहीं मंदिर बनाना है, ये सब जो निर्माण के कार्य होंगे वो इस सेवालय के अंतर्गत होंगे। संग्रह सेवालय में हम जैसे संग्रहालय में परंपरा से जुड़ी, धर्म से जुड़ी जो वस्तुएँ हैं उनका संग्रह करना है तो इस संग्रह सेवालय में होगा। संग्रहित वस्तुओं की देखरेख इसी विभाग के अंतर्गत आएगी। शिविर सेवालय, ऐसा होता है कि समय समय पर अनेक स्थानों पर हम लोगों को शिविरों का निर्माण करना होता है। यात्रा करते समय भी शिविरों का निर्माण करना पड़ता है और कुंभ आदि जब पर्व आते हैं तो वहाँ पर भूमि का आवंटन करवा करके वहाँ पर शिविर का निर्माण करके जो लोग आगत अभ्यागत हैं उनको रुकाना होता है और प्रवचन आदि के कार्यक्रम संपन्न कराने होते हैं। तो जहाँ जहाँ शिविरों के निर्माण की आवश्यकता पड़ेगी ये विभाग हमारा रहेगा। पहले से इसमें इसी तरह के विशेषज्ञ लोग रहेंगे, वो शिविरों का निर्माण करेंगे और फिर उनका समापन करके वस्तुओं का संरक्षण करेंगे। वस्त्र सेवालय में वस्त्रों के बारे में चर्चा रहेगी। वस्त्रों के से संबंधित जितने काम हैं वो वस्त्र सेवालय करेंगे। आलय सेवालय माने मंदिरों की सेवा, मंदिरों के अंदर निर्माण, व्यवस्था और पूजा अर्चना का बड़ा काम रहता है, तो इसलिए आलय सेवालय अलग से बना दिया गया है ताकि मंदिरों में पूजा अर्चना, उनकी सुव्यवस्था और मरम्मत आदि कार्य देखे जा सकें। इसी तरह से निर्वाह सेवालय है, ये मठ, मठों के या हमारे परिसरों के व्यवस्थापन से संबंधित है। निर्वाह माने व्यवस्था, तो ये हमारे मठों की व्यवस्था करने के संदर्भ में है। इसमें व्यवस्थापक समितियां रहेंगी, वो व्यवस्था करेंगी, प्रबंधक गण रहेंगे, प्रबंधकीय कौशल उनके अंदर विकसित किया जाएगा प्रशिक्षण विभाग के द्वारा, और वो अलग अलग मठों के निर्वाह के लिए कार्य करेंगे। इसी तरह से एक अतिथि सेवालय बनाने का बनाया गया है। इस सेवालय के माध्यम से स्थान स्थान पर विशेष करके चार धाम में, द्वादश ज्योतिर्लिंग में इक्यावन शक्तिपीठों में, एक सौ आठ श्री क्षेत्रों में, सात पुरियों में और भी जहाँ आवश्यकता हो वहाँ पर अतिथि सेवालय का, अतिथि भवन का निर्माण करना, उसमें अतिथियों को रुकाना, उनको सुव्यवस्था देना सनातन धर्म के अनुसार पवित्र निवास और पवित्र भोजन आदि प्रदान करके फिर उनको रवाना करना, ये कार्य अतिथि सेवालय के माध्यम से होगा। सत्तरवां है हमारा जाति सेवालय। जाति का मतलब है, हमारे यहाँ जातियों का भी बड़ा अपना महात्म्य है। अलग अलग जातियों के गौरव ग्रंथों को खोजना, उनके लोगों को उनकी जाति के महात्म्य से परिचित कराना और उनको अपनी जाति में सुरक्षित रखते हुए और उनके मन में अगर कोई हीन भावना किसी ने पैदा कर दी है तो वो जाति के गौरव को बता करके उनको भी गौरवान्वित करना, इस तरह का जो कार्य है वो जाति सेवालय के माध्यम से किया जाएगा। यति सेवालय, यति माने संन्यासी, सन्यासियों की सेवा के लिए ये सेवालय कार्य करेगा। जितने देश में संन्यासी हैं उन सब सन्यासियों को पंजीकृत करना, फिर उनकी देखरेख रखना, उनकी समस्याओं को सुनना और उनका समाधान प्रस्तुत करना, ये सब कार्य यति सेवालय के अंतर्गत रहेंगे। बहत्तरवां है उत्सव सेवालय। उत्सव का मतलब है इवेंट। जितने उत्सव होते हैं, चाहे वो प्रतिवर्ष अमुक अमुक तिथियों में आने वाले उत्सव हैं अथवा अलग से किसी प्रयोजनवश मनाया जाने वाला उत्सव है, उस उत्सव को जैसे एक इवेंट मैनेजमेंट का कार्य जो होता है वही उत्सव सेवालय का कार्य होगा। संस्कार सेवालय। संस्कार सेवालय के माध्यम से हम जो षोडश संस्कार हमारे हैं उन संस्कारों के बारे में लोगों को जागरूक करेंगे। उन संस्कारों को कराने वाले जो पुरोहित हैं उन वो इसी में तैयार रहेंगे। जहाँ जिसको ज़रूरत पड़ेगी तुरंत संस्कार कराने के लिए वो उपस्थित रहेंगे और संस्कारों के बारे में उनके, उनकी जानकारी भी गहरी रहेगी। साधना सेवालय में उन साधकों के लिए मदद उपलब्ध रहेगी जो किसी भी तरह से साधना करते हुए सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं। साधना के काल में उनकी मदद करने के लिए यह व्यवस्था रहेगी। इसी तरह से नाम सेवालय है। नाम सेवालय का मतलब है कि किसका नाम क्या हो और किस तरह के नाम से इनको प्रसिद्धि मिल सकती है, क्योंकि नाम का भी एक अपना अलग विज्ञान है, उस बारे में विचार करते हुए नामकरण संस्कार में मदद करना, नामांकन करना और उन नामों का लेखा जोखा रखना, ये नाम सेवालय का कार्यक्रम, कार्य होगा। जयंती सेवालय में जयंतियाँ मनाई जाएँगी, भगवान की जयंती आदि। योग सेवालय में योग के बारे में सब तरह का कार्य किया जाएगा। महत सेवालय में जो महान पुरुष हैं, उन महान पुरुषों की जीवनियाँ, उनके चित्र, उनके इतिहास से जुड़ी वस्तुएँ, प्रेरणादायक पाठ, इस तरह से ये सब कार्य महत सेवालय में होगा। शास्त्रार्थ सेवालय में शास्त्रार्थ को बढ़ावा देने के लिए जो जो भी कार्य किए जाने हैं वो सब किए जाएँगे। शास्त्रार्थी लोगों का ये विभाग होगा। विद्वत सेवालय में देश भर के विद्वानों, विश्व भर के विद्वानों की खोज खबर रखना, उनसे संपर्क रखना, आवश्यकता पड़ने पर विद्वत सभा करना, विद्वत सम्मान आदि आयोजित करना, उनका उनको सम्मानित कराना आदि कार्य होंगे। अनुष्ठान सेवालय में हमारे पुरोहित लोग रहेंगे, जहाँ कहीं जो अनुष्ठान करना होगा वो कर सकेंगे। दर्शन सेवालय भगवान के दर्शन के लिए यात्राएँ जो निकलती हैं, दर्शन यात्राएँ, अथवा देश भर के जितने मंदिर हैं उन सब का दर्शन इकट्ठा करके एक ऐसी सीढ़ी बनाना जिसमें कि कोई खाली है तो वो एक एक मंदिर का बढ़ाता जाए और दर्शन करता जाए कि ये मंदिर यहाँ पर है, इस मंदिर का ये महात्म्य है, यहाँ के ये देवता हैं। एक डेढ़ दो मिनट एक मंदिर पर लगाए, फिर आगे बढ़ जाए। इस तरह से पूरे देश के मंदिरों के दर्शनावली तैयार कर देना, ताकि अगर कोई व्यक्ति है, वो घर में ही बैठा है तो और कुछ काम नहीं है तो कम से कम एक एक चित्र सरकाता जाए और एक एक मंदिरों का दर्शन करता जाए। लाखों मंदिर हैं तो लाखों मंदिरों का दर्शन उसको घर बैठे प्राप्त करा देना, ये दर्शन सेवालय का मुख्य उद्देश्य है। इसी तरह से चित्र सेवालय है। ये जो चित्र सेवालय है, इसमें हम लोग जो सनातन धर्म के लोग हैं, उनके द्वारा जो भी कार्य किए जा रहे हैं, उनके जो चित्र इकट्ठा होते हैं, बहुत सारे चित्र हैं, वो सब चित्र इस चित्र सेवालय में संग्रहित रखना, ताकि किसी को किसी के चित्र की आवश्यकता है तो वो वहाँ जा कर के खोज ले और खोज करके उसको प्राप्त कर ले। इस तरह से ये चित्र सेवालय होगा। इस चित्र सेवालय में केवल हम लोगों के ही चित्र नहीं, सनातन धर्म के जो भी चित्र हैं, जहाँ जहाँ भी उपलब्ध हैं, वो सब ला करके रखना और ला करके उनको लोगों के लिए उपलब्ध करा देना, ये बड़ा कार्य है। तो ऐसे चित्रों का संग्रह इसमें रहेगा और निरंतर इसको बढ़ाता, बढ़ाया जाता रहेगा ताकि चित्र किसी को ज़रूरत हो तो तत्काल वो चित्र सेवालय में आए और वहाँ से उसको चित्र सब तरह का प्राप्त हो जाए। अगर उसको ज़रूरत है कि भाई अखंडानंद जी का हमको चित्र चाहिए तो अखंडानंद जी के चित्र में, करपात्री जी का चित्र चाहिए करपात्री जी के मिल जाए, अमुक शंकराचार्य जी का चित्र चाहिए वो मिल जाए, अमुक महात्मा का विवेकानंद जी का चाहिए मिल जाए, रामकृष्ण परमहंस के चित्र चाहिए मिल जाए। इस तरह से धर्म से संबंधित जो चित्र हैं, धर्माचार्यों से संबंधित जो चित्र हैं, वो सब चित्र इसमें रहें और वो आवश्यकता पड़ने पर, खोजने पर लोगों को मिल जाएं। इसके लिए ये सेवालय बनाया गया है। चौरासीवां सेवालय है अन्न सेवालय। अन्न सेवालय का मतलब है सीधा ही है भोजन। तो अन्न की आवश्यकता सबको होती है। ये अन्न सेवालय जहाँ जहाँ भी ज़रूरी होगा वहाँ पर अन्न सेवालय स्थापित करके लोगों को भोजन कराएगा। लोक सेवालय है, ये जनता के लिए जहाँ पर भीड़ ज़्यादा है वहाँ पर लोक सेवालय स्थापित होकर के लोगों की सेवा करेगा। माने जैसे स्काउट गाइड भीड़ भाड़ की जगहों पे चले जाते हैं और वहाँ जा कर के लोगों को मदद करते हैं, कोई रास्ता पूछता है तो रास्ता बता देते हैं, कोई गिर गया है तो उठा करके खड़ा कर देते हैं, आदि आदि ये सहायता करने लगते हैं। इस तरह की सहायता के लिए लोक सेवालय बना हुआ है। अगला सेवालय है यज्ञ सेवालय। यज्ञ सेवालय का मतलब है यज्ञ संबंधी जितने कार्य हैं, अध्ययन आदि अध्ययन आदि से लेकर के यज्ञ संपन्न कराने तक का सारा कार्य इस यज्ञ सेवालय के अंतर्गत होगा। सहायता सेवालय, कुछ लोग सहायता मांगने के लिए आते हैं तो सहायता सेवालय से उनकी सहायता हो जाएगी। धर्मानयन सेवालय, बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने धर्म में वापस आना चाहते हैं, किसी कारण से दूसरे धर्म में चले गए, अब उनको लगता है कि हम गलत आगे वापस जाना चाहते हैं, तो वापस आने के लिए उनके पास रास्ता होना चाहिए। हमारा ये स्वधर्मानयन जो सेवालय है, इस सेवालय के माध्यम से वो लोग यहाँ आ सकेंगे। नवासीमा सेवालय है सलधा सेवालय। सलधा का मतलब है स से सपाद, ल से लक्षेश्वर, धा से धाम। सपाद लक्षेश्वर धाम जो छत्तीसगढ़ के बेमेतरा जिले में शिवगंगा नदी के किनारे बनाया जा रहा है, ये अपने आप में एक बड़ा काम है क्योंकि वहाँ सवा लाख शिवलिंग की स्थापना हो रही है। आगे चल करके उनकी पूजा विधान आदि के लिए भी बड़ा एक आयोजन रखना पड़ेगा। तो ये सलधा सेवालय निर्मित होगा। पहले इसकी व्यवस्था होगी और अगर अन्यत्र कहीं पर भी सपाद लक्षेश्वर धाम स्थापित करना हुआ तो सलधा सेवालय के नाम से ही अन्यत्र भी स्थापित होगा। ये सब कार्य इसी सेवालय के माध्यम से होंगे। देव सेवालय के माध्यम से हम देवताओं की जो पूजा अर्चना है, देव संबंधी कार्य हैं, वो सब कर सकेंगे। औषधि सेवालय से औषधियों का वितरण, निर्माण, उपजाना, रखरखाव करना आदि होगा। देश सेवालय राष्ट्र के संदर्भ में अगर कोई कार्य हुआ तो देश सेवालय करेगा। उद्योग सेवालय में छोटे छोटे उद्योग हम लोग लगाएँगे, आवश्यकता पड़ी तो भगवान ने सक्षम बनाया तो बड़े बड़े उद्योग भी लगा करके उसमें लोगों को रोजगार देना और उस उद्योग के माध्यम से धार्मिक जगत की सेवा करना। कृषि सेवालय में गोबर की खाद से अन्न का उत्पादन आदि करना, जो किसान हैं उनको मदद करना आदि कार्य होंगे। गौ सेवालय से गौ सेवा होगी। प्राणी सेवालय से गाय के अतिरिक्त दूसरे भी प्राणी हैं, उन सब प्राणियों में जिसकी सेवा की आवश्यकता होगी उनकी सेवा के लिए प्राणी सेवालय होगा। पर्यावरण सेवालय के माध्यम से पर्यावरण की सेवा की जाएगी। पक्षी सेवालय के माध्यम से पक्षियों की सेवा होगी। वृक्ष सेवालय के माध्यम से वृक्षों की सेवा होगी। विज्ञान सेवालय के माध्यम से विज्ञान की सेवा होगी। वैज्ञानिक अनुसंधान आदि, वैज्ञानिक प्रयोग आदि इससे किए जाएँगे। पंजीकरण सेवालय पंजीकरण करेगा, हर चीज़ को पंजीकृत किया जाएगा। स्वच्छता सेवालय स्वच्छता के बारे में कार्य करेगा। पंचांग सेवालय प्रतिवर्ष सनातनी पंचांग का निर्माण करेगा और उसको पब्लिश करके लोगों के बीच में उपलब्ध कराएगा। सेवा सेवालय जहाँ जहाँ जिस तरह की सेवा होगी उसके लिए कार्य करे। जैसे लोक सेवा आयोग है, उसमें सेवा करने के लिए परीक्षाएँ होती हैं, चयन किया जाता है, फिर उनको नियुक्ति की जाती है। इसी तरह से ये सेवा सेवालय सेवा के लिए तैयारी कराना, फिर उनको परीक्षा लेकर के पास करना, फिर उनको नियुक्ति अन्यत्र देना, यह सब कार्य सेवा सेवालय के माध्यम से होगा। तीर्थ सेवालय तीर्थों के रखरखाव, उनके सम्मान की अभिवृद्धि में कार्य करेगा और समस्त तीर्थों का जो भी शास्त्रीय तीर्थ हैं उनकी सूची बना करके उन सब तीर्थों का जल अलग अलग स्थानों पर स्थापित करेगा ताकि लोग सब तीर्थों का दर्शन जब चाहें कर सकें। जल सेवालय जल की सेवा करेगा, जो पीने के लिए पानी सर्वत्र शुद्ध उपलब्ध कराएगा। गंगा सेवालय गंगा की अविरल निर्मल धारा के लिए काम करेगा और निर्माल्य सेवालय मंदिरों में चढ़े हुए फूलों का रखरखाव, निकास, ताकि वो किसी के पैरों में ना आए, इसके लिए कार्य करेगा। तो ये 108 सेवालय हैं। इन 108 सेवालयों से परम धर्म संसद अपनी सेवा के कार्य करेगा। इन सब सेवालयों के जो प्रमुख हैं वो अपने अपने क्षेत्र में प्रमुख माने जाएँगे और इस तरह से प्रत्येक परम धर्म संसदीय क्षेत्र में 108 सेवालय होंगे और 900 और लोग होंगे जो सहयोगी होंगे। आवश्यकता पड़ने पर उन्हीं में से कोई न कोई आगे आकर के इन सेवालयों का जो कार्य है उसमें सहयोग करेंगे। ये व्यवस्था है। नारायण।